राजधानी Delhi में hizbul mujahideen के एक मोस्ट वॉन्टेड आतंकी को गिरफ्तार किया गया है। आतंकी पर 5 लाख से ज्यादा का इनाम घोषित था। वो Jammu Kashmir में कई आतंकी घटनाओं में वांछित था। कश्मीर में कई आतंकी वारदातों को अंजाम देने के बाद वो अंडरग्राउंड हो गया था। Delhi Police की स्पेशल सेल ने आतंकी को गिरफ्तार कर लिया है। जानकारी के मुताबिक यह आतंकी Jammu Kashmir में कई आतंकी घटनाओं में शामिल रहा। अयोध्या में श्री राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा और गणतंत्र दिवस से पहले कथित आतंकी की ये गिरफ्तारी बेहद अहम कैच मानी जा रही है। सामने आया है कि पकड़ा गया आतंकी हिजबुल का कमांडर Javed Ahmed Mattoo है और मट्टू Pakistan भी जा चुका है और वो सोपोर का रहने वाला है। हाल ही में सोपोर में उसके भाई ने घर में तिरंगा लहराया था, जो काफी वायरल हुआ है। वो साल 2010 से कश्मीर में सक्रिय है और कई बड़े हमलों में शामिल रह चुका है। अलबदर में आतंकियों की गिनती बढ़ाने के लिए वो युवाओं को आतंकवाद के रास्ते पर लाने का काम करता है। जावेद हिजबुल का खूंखार कमांडर है। कहा तो यह भी जाता है कि वो Pakistan भाग गया था, लेकिन कुछ दावे ये भी थे कि वो उत्तरी कश्मीर में नेटवर्क को फिर से तैयार कर रहा था, लेकिन अब वो 10 लाख का इनामी पकड़ा गया है।
In a major breakthrough, special cell of Delhi police और सेंट्रल एजेंसीज की कोऑर्डिनेशन के साथ जावेद मट्टू, जो कि A++ category का डेजिग्नेटेड terrorist है, सोपोर का रहने वाला है और जिस पे 10 लाख प्लस इनाम है, उसको आज फोरनून में अरेस्ट किया गया। ये काफ़ी लंबे अरसे से स्पेशल सेल और सेंट्रल एजेंसीज की आपस की कोऑर्डिनेशन इसमें लगातार चल रही थी और जैसा कि स्पेशल सेल का मैंडेट है तो आगे की जो रिपब्लिक डे का भी ऑनकमिंग इवेंट है उसके मद्देनज़र एक एक्स्ट्रा सेंसिटिविटी, एक एक्स्ट्रा अलर्ट की डायमेंशन जो थी वो बरकरार किए हुए थी, जिसके फलस्वरूप आज ये एक मेजर जो कैच है, मेजर ब्रेक थ्रू है, उसको अंजाम दिया गया। पकड़ने पे उसके पोजेशन से एक pistol along with extra magazine और एक चोरी की हुई गाड़ी मिली है। अभी क्योंकि कुछ घंटे ही हुए हैं, अभी पुलिस कस्टडी रिमांड लेने के बाद आगे फर्दर कार्रवाई अंजाम में लाई जाएगी। जावेद मट्टू जो है, इसकी एक लंबी चौड़ी फहरिस्त है जो कि इसने वारदातों को अंजाम दिया है।
5 ग्रेनेड अटैक्स J&K में ये शामिल रहा है। 5 पुलिस वालों को अलग अलग घटनाओं में मारने में ये शामिल रहा है और डजन्स ऑफ जो पुलिस पर्सनल हैं उनको इंजरीज आई हैं इन तमाम इंसिडेंट्स में। इसके जो साथी हैं और इसकी जो अपनी प्रोफाइल है वो इस तरह से है। ये 7 hizbul mujahideen के ड्रेडेड जो टेररिस्ट थे, ये उनका एक पूरा मॉड्यूल था जिसका ये मेजर सरगना था। और अभी तक की जो इनपुट्स हैं, he is one of the last surviving A++ designated terrorist जो कि J&K को बिलोंग करते थे।
लेकिन जिस तरह से Delhi Police की स्पेशल सेल ने इस आतंकी को पकड़ा, तो उसके बाद Pakistan को ये मान लेना होगा, वो आतंकियों को चाहे जैसे भी ट्रेनिंग दे दे, लेकिन भारतीय सुरक्षा एजेंसियों के हाथ से वो आतंकी नहीं बच पाएगा। अब देखना तो ये होगा आतंकियों के खेमे से अगला कदम क्या बढ़ाया जाएगा और क्या ये मान लिया जाए कि Pakistan का ये पालतू अब जहन्नुम में जाएगा। आपका क्या कुछ कहना है, कमेंट कर कर जरूर बताएं। ब्यूरो रिपोर्ट, Bharat tak.